हेलो गाइज मैं हुआपका दोस्त अभी से एक और स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में तो इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं कि कैसे हम अपने PC या लैपटॉप को 10 ताइम्स फास्टर कर सकते हैं या फिर कैसे उसकी परफॉर्मस को इंप्रूव कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड जैसे कि हम सब जानते हैं कि आज सारा काम इंटरनेट पर होता है और इंटर्नेट का यूज हम किसी ब्राउजर की हैल क्ले fact अपको पता है कि हम जोह ब्राउजर कर रहे हं वह ब्राउजर क्या कर ता है अनी चीजों की एक हिस्ट्री क्रियेट कर लेता है को इसको हमाएं सिस्ट्म में कई-फर स्टोल करता रहता है वह दूइए अर उसके साथ जब हम कोई नई वबसाइट ओपन करते हैं या कोई नया प्रेंग करते हैं तो आपने कभी-कभी देखा होगा कि नए वबसाइट और आप में नोटिस किया हो कि जब कोई पर करते हैं तो जब फेर्श्ट प्रॉश्ट योड होता है तो वह पीज दज करेंकि तो आपने कोई होते है तो आप एता आपर टीन चीजे हैं जिसके वज़ए से कुझ को हमारी सिस्टम कि परफॉरमनेस जो हो हो और जो पर टी ऐती है क्वह गैसिल ऊद्रा है हमारा इसे कुटी चेुकिस सिकंड और थ़ड़ है कैश कैश फाइल्स तो आज जमी तीनों की बात करेंगे जो कि हमारे वाले सिस्टम की परफॉर्मिंस को स्लो करने में बहुत जारोड प्ले करती हैं कि तो सहसे पहले हम बात करें हिस्ट्री की इस्ट्री क्या होती है तो फिर जैसे आपने देखा तो इसको अगर आप आपको यहां पर बहुत सारी डेटा मिल जाएगा जब जब आपने जो भी सर्च करी है ऑपन करी है यहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा का तो सचिया अगर अपने मतलब की आपको सिस्टम कर रहे हैं और आपको इन सर चीजों के बारे में पता नही। आप आपने कभी इन सब चीजों को क्लियर भी नहीं किया हुगा तो जब से आप सिस्टम यूज कर रहे हैं तब से यह डेटा सारा आपके सिस्टम में स्टोर हो रहा है जो की आपका स्टोरेज भी अपक्पाई कर रहा है उसके साथ साथ आपकी परफॉर्मस पर भी अफिक्ट कर आप करता रहूंगा तो यह चीज़े स्क्रॉल होता रहेगा पता नहीं कबसे मैंने भी यह डेटा क्रिया नहीं किया देखिए लास्ट डेटा शो हो रहा है संडे अक्टूबर तू तूथा उन्टी वन्टी टू देखिए तो मतलब इतना डेटा ना यह अननेसेसरी डेट क्टूबर जित्ती ज्यादे श्टूबर करता है तो जिसको कि हमें हर विकली और मंतली वास क्लीड करते रहना चाहिए यह तो हो गया हमारा इस टिक अब हमारे जो सेक cuidado roles फॉइन चीज़ है कुकी क्या एक क्या होती है तुकि हमारी कुकी मतलब वो खाने कुकी नहीं अच्छा जो भी हम इंटरनेट उस करते हैं तो आपने कभी-कभी देखा होगा कि जैसे की हम को एप साइड ओपन करते हैं चलिए मैं आपको दिखाता हूं जैसे कि मैंने यहां सच किया इसप्ट ओवर्फ्लो है या है यह तो तो देखिए जैसे मैंने इस अपन किया आपको यह देखिए साइड मत नहीं पर एक टॉप पारा रहा है एक बातोज हैं। तो कुकीजस क्या है he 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 एक तरीक इन्ध माल दीजिए हमने वेब साइट पर इस वेब साइट पर जो भी चीज़ में सरक ही। इस अछने से जहां जहां पर क्लिक किया जो भी चीज़ देखी। तो वो सारी चीजें यहां पर cookies के form में store होती है किस के पास इस website owner के पास और उसके साथ साथ हमारे browser पर भी और system में कहीं पर तो जैसे आप इसको accept all cookies पर क्लिक करेंगे यहां से अल्दों कि आप इसको यहां से कर सकते हैं कि आपकी क्या कौन कौन सी कुकी आपको इस्टोर करवानी है कौन सी नहीं करवानी है यहां देखिए आप जैसे की सबमंसर्ण है कि functional cookies, targeting cookies, performance cookies लेकिन इधना हम ध्यान नहीं देते हमनों क्या करते हैं जनरली allow all पर क्लिक कर देते हैं तो cookies क्या करती है, cookies क्या करती है, basically यह हमारे जो भी हम website पर जो भी work कर रहे हैं तो हमारे user experience को हमारे online experience को बनाती है और यह जो कुछ भी हम इस पर करते हैं उन data को यह सेफ कर लेती हैं, ठीक कि कि जब भी हम दुबारा से जब अभी कभी भी इस website को open करेंगे तो वह वह चीज़े ही हमको recommend करेंगे कि last time आपने ESG search किया था और हम easily उसको open कर सकेंगे, तो साथ ही हमारी जितनी भी यहां पर information मैंने share कि अगर मैंने website पर login किया होता है, तो वह हमारा उस information को भी शेव कर लेती है, जिससे कि next time पर जब भी मैं इस website पर आऊं तो मुझे उतना वक्त ना करना पड़े जो मैंने first time यहां पर open करने पर किया था, अब होप कि आपको मोटा मोटा अंधाजा हो गया होगा, basically यह चीज ठीक है, लेकिन यह cookies भी बहुत data और बहुत storage देती है हमारे system में, हमारे RAM में और जिससे की performance पर effect होता है, थर्ड थर्ड चीज आती है अब हमारे पास, जो की है cache, cache files, अब cache files क्या होती है, cache files यह होती है, जैसे कि मैंने आपको starting में बताया कि, जब भी मैं को website load करता हूं, तो मान लिजिए उ और उसके बाद मैंने उसको cut किया, और जैसे ही website को मैंने दुबारा से load किया, वो तीन सेट में ही load हो गई, तो क्या होगा कि जब website first time मैंने उसको load किया, तो क्या किया उसने कि उस website का एक temporary template बना के उसने कहीं पर cache के रूप में store कर दिया, cache मतलब होता है temporary template, चो कि इसने अगर बीच में कोई भी server होता है, जो कि मुझसे बहुत क्लोज है, तो वहां कि उससे और closest server जो हमसे होगा, ठीक, वहां बाइस ने store कर दिया, तो उसी तरह क्या होता है, कि user जो कि मैं हूँ website access कर रहा है, और website जहां पर host है, ठीक, उन इन दोनों server के बीच में जितना भी distance है इस distance को कम करने के लिए अगर बीच में कोई भी server होता है, बीच में कोई भी server है, जो कि मुझसे बहुत close है, तो वो क्या करता है हमारी, तो हमारा system क्या करता है, जो मैंने website request की, उस website एक template, एक cache file के रूप में, वो closest server पर store कर देता है, इससे कि क्या होता है, कि first time में तो जो farthest server था, वहां सबसाई का हमारी लोड हुई, लेकिन जब हम दुबारा से लोड करते हैं, तो system देखता है, हमारा server ये चिक करता है, कि क्या ये file पहले से इसमें लोड करी है, अगर करी होगी, तो वो cache file में हमारी store होगी, close server पर, तो क्या करेगा, उस close server पर जाएगा, अगर वो cache files क्या होती है, कैसे काम करती है, तो इस तरीके से जो मैंने बताया, आपको cache file भी कही ने कहीं पर store हो रही है, ठीक, हमारे system में भी, हमारे browser में, ठीक, तो जो की space ले रही है, और जिसे कि हमारी performance पर effect पढ़ रहा है, चलिए मैं दिखाता हूँ, आपको कि ये साई चीजे कह यहां पर store होती है, तो जैसे कि हमारा Google है, हमने यहां पर कोई भी चीजे सर्च करी, जो चीजे भी सर्च करी, वो यहां पर हमारी सब की cache file बन चुकी है, ठीक, तो अगर आपको चेक करना है कि ये history, क्योंकि जो cache files कहां store होती है, और इसको कैसे दिरीर किया जा सकता है, तो इसके लिए आपको यहां पर Google पर, यहां पर three dots दिख रहा होंगे, इस पर आपको क्लिक करना है, और यहां पर आपको जाना है settings में, settings में जाकर आपको simply यहां सर्च बार में type करना है, cookies, तो आप देखिए, यहां पर आपको सब दिख जाएगा, ठीक, cookies कॉंक्ष कॉंक्ष क cookies आपको साइट्स पर allowed है, यहां से आप cookies को allowed block कुछ भी कर सकते हैं, जो भी आप अपने मन से explore करिएगा, आप समझ जाएगे, उसके साथ ही आपको दिख रहा है, यहां पर clear browsing data, तो अगर आपको साइट से delete करनी है, यहां क्लियर करनी है, तो आप कैसे कर सकते है, देखिए, जैसे है, आप clear browsing data पर click करेंगा, तो आपको सामने यह pop-up open होगा, तो अगर आपको सारा data delete करना है, जब से आपने, जब से भी आपकी system use कर रहे है, all time, तो आपको simple यहां all time select कर देना है, इसके साथ ही, आप यहां पर last four weeks, last seven days, last 24 hours, and last hour का भी select करके data delete कर सकते हैं, जैसे कि मै आपने पास बहुत सारी temporary files हैं, बहुत ही, क्या बोलते हैं, unnecessary files हैं, तो इसको मैं store कर नहीं रहे हैं, तो मैं इसको delete करना चाहता हूं, तो आपको simply क्या करना है, all time पर click करना है, यहां पर आपको जो कुछ भी delete करना है, जैसे कि यहां पर दिखा रहा है, browsing history, cookies and other side data, तो इस पर भी tick कर देना अगर टिक नहीं है, और आपको select करना है cache images and files, देखिये, तो सिर्फ cache image से ही अब देखे, आप मुझे लिख कर दे रहा है, 58.4 MB space free हो रहा है, और उसके साथी आप यह भी देख सकते हैं, लिखा है, sites में loads more slowly on your next visit, तो इसका मतलब की cache files से क्या होता है है, हमारी sites fast load होती है, तो क्या करना है, आपको simply यहाँ पर click करके clear data कर देना है, clear data करेंगे, तो यह देखिये, आपका यहाँ पर यह circle गूमने लगा, तो यह आपका deletion शुरू हो गया, तब तब मैं इसको थोड़ा fast forward कर देता हूं, ताकि यह delete हो जाए, यूँकि data बहुत सारा है, तो थोड़ा time लगा है, तो देखिये कि जैसे कि हमारा data delete हो चुगा है, हम दुबारा से आते हैं, यहाँ पर history पर click करते हैं, तो आप देखेंगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है, hotels from our device history भी clear है, no browsing history appears, उसके साथ ही, अगर मैं यहाँ पर search करू, cookies or cache files, तो कु कुछ भी clear नहीं होगी, तो इस तरीके से आप को cache files, cookies और history को delete कर सकते हैं, तो friends, I hope कि आपको यह वीडियो आपके लिए बहुत knowledgeable होगी, और आपको समझ में आया होगा कि कुकीज, cache files और history क्या होती है, और कैसे delete होती है, तो friends, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, किसी next वीडियो में, किसी नए topic के साथ, तब तक के लिए good बार